Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट Geography का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे सेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए Geography सब्जेक्ट का एक न्यू चैप्टर, फ्रेश चैप्टर जो हमने ऑलरेडी स्टार्ट किया था दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 6 Natural Regions। तो आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों आपको जस्ट मैं याद दिलाना चाहूंगा कि इसके पहले हमने एक चैप्टर की शुरुआत की थी विंड्स, वो हमने बहुत ही अच्छी तरीके से कंप्लीट कर लिया था और ये हमने कुछ ही दिनों पहले ये नया चैप्टर की शुरुआत की जिसमें Natural Regions क्या होते हैं ये हमने डिस्कस किया था। और ऐसे बहुत सारे अलग अलग लोकेशंस पे आप जाओगे, मैंने अर्थ का एक डायग्राम बनाया था और उसमें हर डिग्री के हिसाब से 0 डिग्री, 5 डिग्री, 10, 20, 30 ऐसा डिग्री के हिसाब से मैंने आपको बताया था कि हर जगह पे अर्थ सरफेस में लेयर्स बाय लेयर्स आप देखोगे, हर जगह पे जो क्लाइमेटिक कंडीशन होता है, प्लांट्स का माहौल होता है या फिर एनिमल्स का माहौल होता है रहने का, या फिर ह्यूमन बींग्स का रहता है, वो सब अलग अलग होता है। तो हमने बहुत सारे रीजंस ऑलरेडी डिस्कस किए थे, उसमें से कुछ रीजंस थे जैसे कि टुंड्रा रीजन था, ठीक है, हमने बताया था, टाइगा रीजन था, ग्रासलैंड था, फिर हमने वापस से दूसरा जो ग्रासलैंड था वो भी डिस्कवर किया था। इस प्रकार के कई सारे रीजन हमने डिस्कस कर लिए थे, ठीक है। तो वो टॉपिक हमारा कंप्लीट हो गया था और आज थर्ड लेक्चर है, इसमें हम लोग एक और बेहतरीन टॉपिक की शुरुआत करेंगे जो कि अगेन रीजंस के बारे में बताएगा, लेकिन वो जो रीजंस होगा वो according to the climatic condition बताऊंगा। तो उसमें टोटल 3 रीजन है, मानसून रीजन है, मेडिटेरियन रीजन है और एक वेस्ट यूरोपियन रीजन है। तो ये तीन में से एटलीस्ट आज दो रीजन को डिस्कस करेंगे हम लोग। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक जरूर से देख लेना। और साथ में दोस्तों आप, आप लोग जो प्लेलिस्ट सेक्शन है हमारा, वीडियो सेक्शन के बाजू में प्लेलिस्ट सेक्शन है, आप हमारे चैनल के अंदर आ जाओगे तो चैनल में आपको सबसे पहले वीडियोस दिखता होगा, होम पेज, फिर वीडियोस, वीडियोस के बाजू में प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट के बाजू में चैनल, ऐसा अबाउट सेक्शन, ऐसा दिखता है ना सेक्शंस। तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओगे तो आपको पूरा का पूरा जो हमने जितने भी वीडियोस आज तक बनाए हुए हैं सबके फोल्डर के हिसाब से हमने अरेंज किया हुआ है, standard wise, lecture wise, subject wise पूरा अरेंज करके रखा है। बस आपको जाना है, वहां पे स्क्रॉल करना है, जो भी आपका सब्जेक्ट है, जो भी आपका स्टैंडर्ड है उसके हिसाब से सिलेक्ट करना है, सब वीडियोस वहां पे आपको दिख जाएंगे लाइन बाय लाइन। तो आपको ईजी हो जाएगा पढ़ने के लिए। आराम से प्लेलिस्ट में पढ़िए और जितना हो सके उतना कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करो दोस्तों, शेयर भी करते रहना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, ठीक है। चलिए शुरुआत करेंगे आज के इस वीडियो की। तो मैं टोटल 3 रीजन की जो आज हम बात कर रहे हैं उसके बारे में पहले बता दूं आपको कौन कौन सा रीजन हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो नॉर्मली जो पहला जो रीजन है वो है दोस्तों मानसून रीजन, ठीक है ना, जो हमने इतने सारे tundra region, taiga region, grassland region ये सब डिस्कवर किया था, लेकिन उसके अलावा भी कुछ रीजन्स होते हैं, ये हम लोग आज पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहला है मानसून रीजन, फिर उसके बाद आता है दोस्तों मेडिटेरियन रीजन, ठीक है, मेडिटेरियन रीजन, और उसके अलावा जो तीसरा टाइप का जो रीजन है जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है दोस्तों वेस्ट यूरोपियन रीजन, ठीक है। अब ये तीन में से हम लोग क्या करेंगे, आज सिर्फ जो टॉप के दो हैं वो हम लोग डिस्कस करेंगे और अगला जो होगा वो इसके बाद वाले लेक्चर में आएंगे। क्योंकि देखो, देखो मैं चाहता नहीं हूँ, मैं ये नहीं चाहता हूँ कि वीडियोस काफ़ी लंबे हो जाए, क्योंकि मैंने देखा है अक्सर फीडबैक भी लिया है बहुत सारे स्टूडेंट से, उनको लंबा वीडियो देखना पसंद नहीं आता है। वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा, देखो हमारा एक कॉन्सेंट्रेशन पावर होता है, अगर आप मेरे बारे में जानते होंगे तो मैंने जो स्टडी फॉलो किया है मैं वही बच्चों को फॉलो करवाने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ, मैं as a student point of view सोचता हूँ, मैं एज ए सर नहीं सोचता हूँ। मैं अगर चाहूँ तो एक डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे का lecture video एक ही साथ बनाऊँ और हर वीडियो में पूरा का पूरा चैप्टर कंप्लीट कर दूँ, तो मुश्किल से मुझे पंद्रह वीडियो बनाने पड़ेंगे पंद्रह चैप्टर के लिए। लेकिन मैं ऐसा नहीं करता, मैं आराम आराम से आपको पढ़ाता हूँ, सो that आपको एक हैबिट बननी चाहिए। आज पढ़ो, आज आपने थोड़ा सा पंद्रह मिनट पढ़ाई करके एक लेक्चर देख लिया, तो कल वापस से दूसरा लेक्चर देख लो, पंद्रह मिनट पढ़ाई करके तीसरा लेक्चर पंद्रह मिनट, तो रोज का पंद्रह पंद्रह मिनट एक सब्जेक्ट के ऊपर ध्यान दोगे, एक एक लेक्चर के ऊपर, तो यार कितना आगे बढ़ जाओगे आप। सोचो, इससे आप, आपकी कंसिस्टेंसी इंप्रूव होगी, आपका जो स्किल्स होगा, माइंडसेट होगा, वो इंप्रूव होगा, ठीक है ना। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? तो यही तरीका है और हम लोग लगभग डेढ़ साल से आपके लिए काम कर रहे हैं, जिसमें हमने seventh, eight, nine, tenth, eleventh ये पांच स्टैंडर्ड के लिए इतने सारे वीडियोस, लगभग more than fifteen hundred videos already बना दिया है। तो सोचो हमने कितना मेहनत किया है आपके लिए, ठीक है ना। तो आज हम लोग बात करेंगे मानसून रीजन क्या होता है और मेडिटेरियन रीजन क्या होता है इस बारे में। तो सबसे पहला हम हेडिंग डालने वाले हैं, सबसे पहला जो आज का जो रीजन हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है दोस्तों मानसून रीजन, ठीक है। ध्यान से देख लेना दोस्तों। मानसून का मतलब आप जानते ही, मैंने आपको बताया था, जो सीजन जो सीजन बरसात को लेके आता है, बारिश को लेके आता है, उसको मानसून रीजन हम लोग बोलते हैं, ठीक है ना। तो एक ऐसा जगह होगा, रीजन होगा जहां पे बारिश बहुत ज्यादा होती होगी। तो ये कौन सा जगह है ऐसा? तो इक्वेटर के नॉर्थ और साउथ की तरफ आपको पता है कि लगभग हमारा जो एल्टीट्यूड होता है, लैटिट्यूड जो होता है, लगभग टेन डिग्री से लेके, आपको बताया था मैंने डायग्राम, अगर आपको याद होगा फिर से बता दूंगा, समझ लो ये हमारा अर्थ है, बीच का लाइन इक्वेटर होता है, फिर यहां से डिग्री स्टार्ट हो जाती है, फिर जीरो, ये जीरो होता है, ये टेन डिग्री होता है, ट्वेंटी डिग्री होता है, थर्टी डिग्री होता है, ऐसे करते करते कहां तक जाते हैं, नाइंटी डिग्री तक जाते हैं हम लोग, ठीक है। तो वैसे ही जो टेन डिग्री से लेके थर्टी डिग्री तक का जो पार्ट है, कहां पे, नॉर्थ पे और साउथ में, दोनों तरफ का, नॉर्थ यानी ऊपर का पार्ट नॉर्थ होता है, ये वाला पोर्शन नॉर्थ है और नीचे वाला पोर्शन साउथ है। तो ऊपर नीचे दोनों नॉर्थ एंड साउथ पोर्शन की अगर बात करें तो इसमें जो पैरेलल लाइंस होते हैं वो जो रीजन होता है वो क्या होता है, मानसून रीजन। यानी कि अगर मैं दस डिग्री ऊपर दस डिग्री नीचे ड्रॉ करूं तो ये जो इतना लाइन आपको दिख रहा है, ये वाला पोर्शन, इतना पोर्शन ये नॉर्थ में हो गया और सेम दस नीचे का साउथ का इतना पोर्शन, ठीक है। ये दोनों पोर्शन जो होंगे वो क्या होंगे, कौन से होंगे, मानसून रीजन होंगे। यहाँ पे बारिश बहुत ज्यादा होती होगी, बरसात काफी ज्यादा होती होगी। तो कौन कौन से एरियाज आ जाते हैं इसमें, इंडियन सब कॉन्टिनेंट भी आ जाता है, मतलब इंडिया का भी कुछ हिस्सा आ जाता है इसके अंदर। फिलीपींस एक कंट्री है वो आ जाता है, दूसरा वेस्ट इंडीज एक कंट्री है वो आ जाता है, नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया, ईस्ट अफ्रीका और फिर आपका सेंट्रल अमेरिका, ठीक है ना, ये आपका इसके अंदर आ जाता है। मतलब इतनी सारी कंट्रीज इस रीजन के अंदर आ जाती है। क्लियर है? ये आपको नाम याद रखना है। मैं सब कंट्रीज के बारे में नहीं लिखाऊंगा, जो मैंने बोला आप उसको वीडियो को पॉज पॉज करते करते आप लिख सकते हो, अपना खुद का नोट्स अगर बनाना चाहते हो बना सकते हो, ठीक है ना। हम ज्यादा लिखेंगे तो टाइम ज्यादा वेस्ट होने के चांसेस होते हैं। अगर नेक्स्ट हम बात करें कि क्या होता है इसका क्लाइमेटिक कंडीशन। तो लोकेशन तो मैंने बता दिया, अब क्लाइमेटिक कंडीशन के हिसाब से अगर हम चर्चा करेंगे तो लगभग इसका जो समर का जो टेम्परेचर होता है वो लगभग 27 से 32 डिग्री तक होता है, यानी 27 डिग्री से लेके 32 डिग्री तक इसका गर्मी के टाइम पे टेम्परेचर होता है, यानी कि एक तरीके से नॉर्मल ठीक ठाक गर्मी इसके अंदर पड़ती है। रेनफॉल भी बहुत तगड़ा होता है क्योंकि मानसून रीजन है तो रेनफॉल तो तगड़ा होगा। तो लगभग 250 से लेके 250 से लेके 2500 यानी दो सौ सॉरी दो हज़ार पाँच सौ एम एम तक, नहीं अढ़ाई हज़ार एम एम तक बरसात होती है, यानी कि बहुत ही ठीक ठाक बहुत ही अच्छी बारिश यहाँ पे होती है, इसीलिए तो इसका नाम मानसून रीजन रखा गया। और इसके अलावा बात करें कुछ ऐसे स्पेसिफिक एरिया है जहां पे रेंज जो है बहुत ही ज़्यादा स्पेसिफिक होती है और बहुत ज़्यादा वेरिएबल भी होती है, यानी रेंज जो है वो फ्लक्चुएट भी होती है, कहीं बहुत ज़्यादा आ गया कहीं बहुत कम आ गया, इसीलिए इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है रेनफॉल का वो काफ़ी अनइवन है। अनइवन मतलब कभी ज़्यादा तो कभी कम, इस प्रकार से चीज़ें इस रीजन के अंदर देखी जाती हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चर्चा करेंगे यहाँ पे जो कि है नेचुरल वेजिटेशन के बारे में, यानी मानसून रीजन के अंदर नेचुरल वेजिटेशन, प्लांट्स वगैरह, पेड़ पौधे किस किस प्रकार के होते हैं, कैसे उगते हैं। तो नेचुरल वेजिटेशन की बात करें तो इसमें क्या होता है, सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं, यानी कि एकदम भी हरे भरे होते हैं लेकिन जरूरी नहीं है कि वो पूरे साल भर हरे भरे रहें। तो सेमी एवरग्रीन, जैसे आपको मैंने प्रीवियस लेक्चर में जो इस चीज का लेक्चर था, लेक्चर नंबर टू में मैंने आपको अमेजॉन के बारे में बताया था, वो हमेशा एवरग्रीन होते हैं, हमेशा सालों भर आप जाओगे बारिश होता रहता है और एवरग्रीन होते हैं। लेकिन ये सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं और इसमें डेसिडियस भी होते हैं, कुछ पेड़ ऐसा इस प्रकार के होते हैं जैसे कि बनियान ट्री, आपको पता है ना, बरगद का पेड़, बनियान ट्री, पीपल का पेड़, टीक, साल, शीशम का पेड़, ठीक है ना, शीशम आपने नाम सुना होगा, बहुत फेमस है, सैंडलवुड, चंदन का पेड़, चंदन की लकड़ी होती है ना, सैंडलवुड का पेड़ हो गया, चिंचोना हो गया, बैम्बू हो गया, अकाशिया हो गया, आपको पता है ना थ्रोन वाला अकाशिया पेड़ हो गया, श्रब्स हो गए, छोटी छोटी झाड़ियां हो गए, ग्रासेस हो गए, घास वगैरह, इस प्रकार सभी प्रकार के जो पेड़ पौधे हैं वो इस रीजन के अंदर, मानसून रीजन के अंदर पाए जाते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। अब इसी रीजन के अंदर प्लांट्स के बारे में हमने डिस्कस किया कि कौन कौन से टाइप के प्लांट्स, पेड़ पौधे होते हैं, नेचुरल वेजिटेशन कैसा होता है, लेकिन एनिमल्स कौन से टाइप के होते हैं ये भी डिस्कस कर लेते हैं। तो एनिमल्स टाइप की अगर बात करें इस मानसून रीजन के अंदर, तो इसमें बहुत सारे जंगली जानवर पाए जाते हैं, वाइल्ड एनिमल्स पाए जाते हैं, जैसे कि टाइगर, लायन, लेपर्ड, ठीक है ना, जो चीता वगैरह आप जानते हो, ठीक है ना, लियोपार्ड, तेंदुआ जिसको बोलते हैं, इस प्रकार के एनिमल। फिर हाथी, वुल्फ्स, भेड़िया, ठीक है ना, भेड़िया आपको पता ही है, तो वुल्फ्स हो गए, मंकी हो गए, बंदर जिसको हम लोग बोलते हैं, और साथ में बियर, भालू, ठीक है, भालू, फिर पिकॉक्स हो गए, स्नेक्स हो गए, और कोयल, कुकू बर्ड्स होती है। तो वो सब प्रकार के एनिमल्स यहाँ पे पाए जाते हैं। और कुछ यहाँ पे जंगली जानवर के अलावा, वाइल्ड एनिमल्स के अलावा कुछ डोमेस्टिक एनिमल्स भी पाए जाते हैं। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे अगर बात करें, जैसे कि जो पालने वाले जानवर होते हैं, गोट होता है ना, ठीक है ना, गाय, भैंस, गोट्स, बकरी वगैरह, इस प्रकार के जो एनिमल्स है वो पाए जाते हैं और पालन किया जाता है इस मानसून रीजन के अंदर। क्लियर है? और एक आखिरी टॉपिक जो कि इस पर्टिकुलर रीजन के अंदर आ जाता है, मानसून रीजन के अंदर आता है, यानी कि ह्यूमन लाइफ कैसी है वहां पे, ह्यूमन सेटलमेंट किस प्रकार है। तो ह्यूमन लाइफ की अगर बात करें तो इसमें एक तरीके से बहुत ज्यादा जो लोग हैं ना उसकी जो डाइट होती है वो अलग होती है, यानी कि कुछ ऐसे लोग होते हैं जो बहुत ही ज्यादा वेजिटेरियन डाइट फॉलो करते हैं, कुछ ऐसे लोग होते हैं जो बहुत ही ज्यादा नॉन वेजिटेरियन डाइट फॉलो करते हैं। तो इस प्रकार से चीजें होती हैं। पहनावा, कॉस्ट्यूम्स, जो उनका पहनने का तरीका होता है ये भी काफी डिफरेंट होता है, कुछ अलग लोग कुछ अलग तरीके से कपड़े पहनते हैं। तो अलग अलग जगह पर जाओगे तो आपको different different types of costumes देखने मिल जाएंगे, पहनावा देखने मिल जाएंगे। पॉपुलेशन देखोगे अगर बात करें तो इसमें बहुत ज़्यादा लोग जो है वो ऑक्यूपेशंस करते हैं अलग अलग तरीके से, जैसे कुछ लोग खेती कर लिया, कुछ लोग एनिमल्स को पाल लेते हैं, डोमेस्टिकेशन वगैरह हो गया। और लेकिन ज़्यादातर जो लोग का ऑक्यूपेशन है यहाँ पे वो क्या है दोस्तों, एग्रीकल्चर, यानी खेती करना ज़्यादा लोग यहाँ पे पसंद करते हैं, एग्रीकल्चर करना। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि ये आपको समझ में आ गया होगा। तो, तो यही था दोस्तों हमारा मानसून रीजन का टॉपिक, जिसमें हमने आपको बता दिया कि मानसून रीजन में लोकेशन क्या है, समर का टेम्परेचर, विंटर का टेम्परेचर, रेनफॉल कैसे होता है, किस प्रकार का क्लाइमेट होता है, कहां कहां बारिश होती है, फिर किस प्रकार की नेचुरल वेजिटेशन होती है, कौन कौन से टाइप के पेड़ होते हैं, कौन कौन से टाइप के जानवर होते हैं और कैसी ह्यूमन लाइफ होती है, मेन ऑक्यूपेशन क्या है, ये सभी जो इंपॉर्टेंट चीजें जो मैंने आपको बता दिया है इस पर्टिकुलर मानसून रीजन के अंदर। उम्मीद करता हूं ये मानसून रीजन का पार्ट आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। चलते हैं हमारे दूसरे टाइप के रीजन के ऊपर। मानसून रीजन हमने खत्म कर दिया, कंप्लीट हो गया मानसून रीजन। अब दूसरा कौन सा रीजन है, मेडिटेरेनियन रीजन। तो मेडिटेरेनियन हम लोग रीजन डिस्कस करेंगे। तो सेकंड हेडिंग डालूंगा यहाँ पे, ठीक है। दूसरा जो हमारा हेडिंग है आज के दिन जो पढ़ना है हमारा, वो है दोस्तों मेडिटेरेनियन रीजन, ठीक है। तो स्पेलिंग आप चेक कर सकते हो, थोड़ा सा डिफिकल्ट स्पेलिंग है इसका, तो इसको आपको याद रखना है। स्पेलिंग मिस्टेक बहुत ज्यादा होती है एग्जाम में अगर बात करें, ठीक है ना। मेडिटेरेनियन रीजन, ठीक है, टेरेनियन, मेडिटेरेनियन, देखो क्या बोलते हैं इसको, देखो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया, यहाँ पे स्पेलिंग मैंने गलत लिखा हुआ है, ठीक है, तो हो जाता है दोस्तों, ठीक है, क्योंकि ये बड़ा स्पेलिंग है, तो आप लोग को इस प्रकार उसको लर्न करना। देखो जब भी आप आंसर्स भी लर्न करोगे, कंसेप्चुअल नॉलेज तो चलो मैं दे रहा हूं आपको, ठीक है ना, कुछ चीजें लिखा भी रहा हूं, कुछ चीजें अपने मुंह से बोल रहा हूं, तो आप उसको नोट डाउन भी करते जाओ। ये सब चीज दिमाग में रखो जितना हो सके, दो तीन बार वीडियो देख लोगे तो दिमाग में आ जाएगा। लेकिन ये जो कुछ स्पेलिंग्स होती हैं उसको याद याद में रखना बहुत ज्यादा जरूरी होती है। सिंपल स्पेलिंग आप लोग खुद से लिख लो तो एग्जाम में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बच्चे लोग मिस्टेक ये करते हैं, जैसे आप लोग छोटे एज के हो तो शायद बच्चे लोग मिस्टेक ये करते हैं, हम भी जब छोटे थे तो हम भी मिस्टेक करते थे कि बड़े बड़े स्पेलिंग लर्न करके नहीं जाते थे और एग्जाम में अक्सर स्पेलिंग मिस्टेक होती थी, तो टीचर क्या करेगी, राउंड कर देगी और आधा मार्क्स काट लेगी। एग्जाम में आंसर्स में ऐसे हाफ हाफ मार्क्स काट लो, चार पांच जगह स्पेलिंग मिस्टेक हो गया तो दो तीन मार्क्स तो ऐसे ही कम हो जाते हैं और फिर हमको बुरा लगता है कि यार यह फालतू का मिस्टेक हो गया। तो इसीलिए बोलता हूँ ये सब हार्ड स्पेलिंग याद रख लिया करो। तो मेडिटेरेनियन रीजन, तो इस रीजन में किस प्रकार का लोकेशन है, कहाँ पाया जाता है, क्या क्लाइमेटिक कंडीशन है, पेड़ पौधे कैसे हैं, नेचुरल लाइफ कैसी है, एनिमल लाइफ कैसी है, ह्यूमन लाइफ कैसी है, सब चीज डिस्कस करेंगे इस रीजन का। तो सबसे पहले इस रीजन कहां पाया जाता है, ये जो रीजन है, लोकेशन क्या है, तो लोकेशन की अगर बात करें तो अगर यहाँ पे 30 डिग्री से लेके 40 डिग्री का एक हम लोग एक, एक लाइन खींचे तो 30 से लेके 40 डिग्री तक का लाइन जो रहेगा, यहाँ पे भी 30 डिग्री से 40 डिग्री का जो लाइन रहेगा, ये जो पर्टिकुलर हिस्सा है, समझ लो यहाँ पे इस प्रकार का मैं लाइन खींचता हूं और यहाँ पे इस प्रकार का लाइन खींचता हूं, तो ये जो हिस्सा है ऊपर भी और नीचे भी, नॉर्थ एंड साउथ में, तो वो जो रीजन रहेगा वो क्या रहता है आपका मेडिटेरेनियन रीजन रहता है। यानी कि 30 डिग्री से लेके 40 डिग्री, कहां पे, नॉर्थ में भी और साउथ में भी, दोनों हेमिस्फीयर में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में भी साउदर्न हेमिस्फीयर में, ऊपर नीचे दोनों अर्थ का पार्ट में ये हिस्सा होता है, मेडिटेरियन रीजन होता है। अब ये मेडिटेरियन रीजन में कौन कौन से कंट्रीज आ जाते हैं, जैसे कि पुर्तगाल एक कंट्री है, पुर्तगाल आपको पता है वर्ल्ड में काफी ज्यादा फेमस है और शायद रोनाल्डो शायद वहीं से बिलोंग करते हैं, ठीक है ना, पुर्तगाल काफी फेमस है। स्पेन हो गया, अल्जीरिया हो गया, टर्की हो गया, ठीक है ना, कैलिफोर्निया हो गया, ठीक है, फिर ऑस्ट्रेलिया हो गया। ये सब जो कुछ कंट्रीज है जो इस रीजन में पाए जाते हैं, यानी इस रीजन जो है, ये वाला रीजन जो है अर्थ का, उसके आसपास पाए जाते हैं इस प्रकार की कंट्री, तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब इसके अलावा इसका क्लाइमेटिक कंडीशन कैसा है, यानी कि ये रीजन में जो भी कंट्रीज आते हैं उनका क्लाइमेटिक कंडीशन कैसा है। तो क्लाइमेटिक कंडीशन की बात करें, समर्स काफी ड्राई होते हैं। समर्स क्या होते हैं, काफी ज्यादा सूखे होते हैं, ड्राई होते हैं, काफी अच्छा खासा टेम्परेचर होता है इसका, जो कि लगभग 21 से लेके 27 डिग्री तक होता है। 21 डिग्री से लेके 27 डिग्री तक इसका टेम्परेचर बहुत अच्छे तरीके से जाता है, यानी कि एक ठीक ठाक नॉर्मल एवरेज समर टेम्परेचर होता है। वही अगर विंटर की बात करें, ठंड में 10 से 14 डिग्री, यानी कि ठंडी पड़ती है दबा के 10 टू 14 डिग्री, लेकिन उस लेवल की नहीं पड़ती है जो अक्सर जाना जाता है, क्योंकि हम ठंडी आ, देखो हमारे लिए आप मुंबई वासी हो, maharashtra में रहते हो तो आपको पता होगा 10 से 14 डिग्री मतलब फिर भी हमको ठंड लगेगी। सोचो कुछ लोग ऐसे हैं जहाँ पे जीरो और माइनस में रहते होंगे, तो वो लोग तो एकदम एकदम ठंड से लाइक ऐसा ऐसा मतलब कांप जाते होंगे, ठीक है ना। तो आपको ध्यान में रखना है ये समर टेम्परेचर, ये विंटर टेम्परेचर इस प्रकार से होता है। और साथ में इसमें थोड़ा बहुत रेनफॉल भी पाया जाता है, जो कि है 500 टू 1000 mm का, ठीक है। तो 500 से mm से लेके 1000 mm का अच्छा खासा रेनफॉल होता है। लेकिन अगर कंपेयर करोगे आप इस रीजन से, क्योंकि देखो नाम में मानसून रीजन है, यानी बारिश बहुत ज्यादा होती है, दो सौ, दो हज़ार पाँच सौ एम एम, यानी कि मैक्सिमम अढ़ाई हज़ार एम एम तक बारिश होती है। बोलो कितना ज्यादा बारिश हो रही है। और आप जिनको नहीं पता, ये भी एक चीज मैं बताऊंगा, शायद आपके मन में डाउट होगा, ये एम एम क्या होता है, मिलीमीटर होता है, यानी एक घंटे में 2500 मिलीमीटर, यानी 25 सेंटीमीटर, 2500 मिलीमीटर मतलब लगभग 25 सेंटीमीटर हो गया ना, ठीक है ना, ठीक है। तो ये इतना ज्यादा, ठीक है, 25 सेंटीमीटर नहीं, माफ करना, 250 सेंटीमीटर, माफ करना, ठीक है ना, एक centimetre is equal to 10 mm होता है, तो कैलकुलेट कर लो, ठीक है, कितना सेंटीमीटर हो गया, 250 सेंटीमीटर, मतलब बहुत हो गया ना, 250 सेंटीमीटर एक घंटे में भर रहा है, तो उतना मिलीमीटर बारिश होती है यहाँ पे, ठीक है ना, ऑन एन एवरेज, ठीक है ना, एक घंटे का नहीं होगा लेकिन ऑन एन एवरेज बारिश होगा, ये आपको ध्यान में रखना है। ओके, नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ यहाँ पे विंटर्स में भी कभी कभार बारिश अक्सर देखने मिलता है यहाँ पे इस रीजन के अंदर, यानी मानसून रीजन में देखो कितना ज्यादा होता है, लेकिन मेडिटेरेनियन रीजन में थोड़ा कम बारिश होता है, लेकिन कभी कभी विंटर्स वगैरह में भी थोड़ी बहुत बारिश देखने मिल जाती है। अब इसके अलावा नेचुरल लाइफ कैसी है, यानी प्लांट्स वगैरह कैसे होते हैं यहाँ पे, कुछ किस प्रकार के होते हैं, तो प्लांट्स जो पेड़ वगैरह होते हैं काफी ज्यादा थिक होते हैं, छोटे होते हैं, बहुत बड़े बड़े डेसिडियस फॉरेस्ट जैसे नहीं होते, छोटे पेड़ होते हैं, स्मॉल होते हैं, और उनकी जो लीव्स होती है काफी ऑयली होती है, कि नहीं, ऑयली लीव्स होती है यहाँ पे, क्योंकि बारिश जब आता है तो फ्लोट नहीं करता है, उसके ऊपर से नीचे निकल के गिर जाता है। और काफी जो इनका तना होता है ना, जो लेयर होता है, जो आपको स्टेम पता है ना, स्टेम, जैसे कि आपका एक पेड़ है, समझ लो ये पेड़ है, तो ये क्या है, उसका स्टेम है ना, ये क्या है, उसका स्टेम है, स्टेम है, फिर ब्रांचेस निकले हुए हैं इस प्रकार से। तो स्टेम और ब्रांचेस के ऊपर जो छाल होती है, बार्क बोलते हैं, बार्क आपको पता है, छाल बोलते हैं हिंदी में, कवच, छाल जो होती है काफी ज्यादा थिक होती है, मोटी होती है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। एग्जाम्पल्स है कौन कौन से टाइप के पेड़ होते हैं इस रीजन के अंदर, एग्जाम्पल्स ऑलिव, पता है जिससे ऑलिव ऑयल बनता है, ऑलिव हो गया, फिर ओक हो गया, चेस्टनट हो गया, नट्स के प्रकार है। ग्रास जो होते हैं वो भी छोटे छोटे होते हैं, घास काफी छोटे घास वगैरह होते हैं यहाँ पे। और नॉर्मली माउंटेन्स वगैरह में जाओगे तो वहां पे थोड़ी ठंड ज्यादा होती है, तो कोनिफरस फॉरेस्ट, ठीक है, कोनिफरस फॉरेस्ट का मतलब होता है एकदम कोन जैसा, कोनिफरस फॉरेस्ट आपको देखने मिलता है। वहां के जो पेड़ होते हैं ना, ये ट्रायंगुलर शेप में होते हैं पेड़, आपने देखा है ना क्रिसमस ट्री जैसा, इस प्रकार के पेड़ होते हैं, कोनिफरस फॉरेस्ट बोलते हैं। तो ये सब चीज आपको ध्यान में रखना है। अब एनिमल लाइफ की अगर बात करें, ये तो प्लांट्स के बारे में बता दिया, एनिमल लाइफ की बात करें तो एनिमल्स में भी लगभग बहुत सारे ऐसे एनिमल्स होते हैं जिसमें उसको पाला जा सके, यानी एनिमल हस्बेंड्री का ऑक्यूपेशन बहुत ज्यादा फेमस है इस पर्टिकुलर जगह पे, काफी ज्यादा माना जाता है। जैसे बकरी हो गई, शीप, भेड़ बोलते हैं ना, गोट, शीप, ठीक है ना, काउ, बफेलो, हॉर्सेस, इस प्रकार के जानवर को पाला जाता है। और वही अगर ह्यूमन लाइफ की बात करें, इसमें ह्यूमन लोग कैसे रहते हैं, किस प्रकार के लोग क्या फॉलो करते हैं, तो इसमें नॉर्मली ग्रीक और रोमन सिविलाइजेशन फॉलो होता है। और इसमें मेन ऑक्यूपेशन अगेन एग्रीकल्चर है। अगर आप यहाँ पे भी बात करोगे तो यहाँ पे भी लोग खेती करना ही पसंद करते हैं ज़्यादातर, agriculture is the main occupation. और यहाँ पे मोस्टली फ्रूट्स और फ्लावर को कल्टीवेट किया जाता है, क्योंकि पेड़ में कुछ ऐसे पेड़ हैं जो फ्रूट्स वगैरह प्रोड्यूस करते हैं, नट्स वगैरह प्रोड्यूस करते हैं, तो इस प्रकार के जो प्लांट्स है उसका उपयोग किया जाता है। और एग्रीकल्चर में गेहूं और नॉर्मली अगर बात करें वीट रिलेटेड, गेहूं से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती है उसको नॉर्मली यूज़ किया जाता है। और वहाँ पे लोग कॉस्ट्यूम्स भी अलग अलग प्रकार के पहनते हैं, अलग अलग प्रकार के डिज़ाइन वाले कॉस्ट्यूम्स पहनते हैं, जिससे हमें पता चलता है कितना डाइवर्सिफाइड चीज़ें हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत अच्छी तरीके से ये टॉपिक भी समझ में आ गया होगा। टोटल ये दो टॉपिक हमने एकदम डिटेल में स्टडी कर लिया दोस्तों, तो हमारा मेडिटेरेनियन रीजन भी ऑलमोस्ट यहाँ पे खत्म होता है। अब एक तीसरा रीजन बचा है जिसका नाम है वेस्ट यूरोपियन रीजन, यानी वेस्ट यूरोपियन जो कंट्री आपको पता है यूरोप कंट्री, तो उसका वेस्ट यूरोपियन रीजन जो है उसमें किस प्रकार का लोकेशन होता है, क्लाइमेटिक कंडीशन कैसा होता है, vegetation life, animal life, human life किस प्रकार है, ये सभी चीज हम डिस्कस करेंगे। लेकिन आज नहीं, जैसा मैंने स्टार्टिंग में ही बोला आपको कि आज हम दो पढ़ेंगे, तीसरा जो है और थोड़ा सा और टॉपिक है उसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कवर कर लेंगे और पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा हमारे अगले लेक्चर में। तो आपको बस लेक्चर नंबर फोर का हमारा इंतजार करना है, जल्द से जल्द हम लेकर आ जाएंगे और ये पूरा चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। तो आज का वीडियो दोस्तों इसी के साथ समाप्त होता है और उम्मीद करता हूं कि हर चीज आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो आप लोग को प्लीज हमें कॉमेंट करके बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा है, आज का जो चीज हमने बताया आपको कैसा लगा है, अपनी राय और सजेशन जरूर से कॉमेंट करना है। वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर करो दोस्तों, एंड उनको बताओ कि कितना इंपॉर्टेंट वीडियो है, कितना अच्छी अच्छी चीजें हमने सीखी है। किसी को पता था कि मानसून रीजन, मेडिटेरेनियन रीजन के बारे में, तो उन तक पहुंचाओ, शेयर करो। एंड साथ ही में अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.